स्टंप के पीछे मजे ले रहे थे ऋषभ पंत, अटक गई थी गब्बर की सांस, डांस करते करते सीट पर बैठ गई थी प्रीति जिंटा। तभी दिल्ली के खिलाड़ी ने कर दी इतनी बड़ी गलती, फ्लाइंग किस देने लगी प्रीति जिंटा। रोमांचक मुकाबले में पांच करोड़ वाला खिलाड़ी 18 करोड़ के खिलाड़ी पर पड़ गया भारी। खलील ने खाली कर दिया था मैदान, जीता हुआ मैच हार गई दिल्ली कैपिटल, तो गब्बर को किस करने लगी प्रीति जिंटा। ड्रेसिंग रूम में छह करोड़ वाले खिलाड़ी पर आग बबूला हो गए ऋषभ पंत, अगर ना करते ऐसी गलती तो जीता हुआ मैच हार जाती पंजाब किंग्स, रोते हुए मैदान से बाहर जाती प्रीति जिंटा। गब्बर के आज सबसे महंगे खिलाड़ी ने जिस तरीके का प्रदर्शन किया, उससे प्रीति जिंटा कुर्सी छोड़कर स्टेडियम में डांस करने लगी। दर्शकों ने मैच देखना छोड़ दिया, कुछ देर के लिए लोग प्रीति जिंटा का डांस देखने लगे। रोचक मुकाबले पर मैच पहुंचा था, तभी ऋषभ पंत के सबसे सस्ते खिलाड़ी ने 18 करोड़ वाले सैम करन को मैदान से बाहर कर दिया। खलील ने अपनी गेंदबाजी से धीरे धीरे पंजाब किंग्स को इतना मजबूर कर दिया कि पंजाब किंग्स के खिलाड़ी मैदान खाली करने लगे। तभी आज के मैच के सबसे बड़े विलन ने एक ऐसी गलती कर दी जिसके कारण से ऋषभ पंत जीता हुआ मैच हार गए। मैच में क्या कुछ हुआ उसके पांच पॉइंट हम आपको बताएंगे तो आपके होश उड़ जाएंगे। आप खुद सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि आखिर जीता हुआ मैच कैसे हारा जाता है। ये दिल्ली कैपिटल के खिलाड़ी ने साबित कर दिया। जिस खिलाड़ी पर ऋषभ पंत को सबसे ज्यादा भरोसा था, जिसकी तूफानी बल्लेबाजी से बड़े बड़े गेंदबाज कांप जाते थे, जो हर बार आईपीएल में सबको अपनी तरफ आकर्षित करता था, जिसके पास अनुभव की कोई कमी नहीं थी, वही खिलाड़ी आज के मैच में अनाड़ी बन गया, जिसकी वजह से ऋषभ पंत का ड्रेसिंग रूम में माथा ठनक गया। इधर मैदान के बाहर गेंद पहुंचती है, उधर खुशी से प्रीति जिंटा डांस करने लगती है। डांस करते करते प्रीति जिंटा इतना खुश हो जाती है कि उन्होंने फ्लाइंग किस देना शुरू कर दिया। ये सारा नजारा क्रिकेट के सारे कैमरे में कैद हो गए। ड्रेसिंग रूम में क्या कुछ हुआ और मैच के पांच टर्निंग पॉइंट क्या है, अब उसको 60 सेकंड में आप समझ लीजिए। उससे पहले हम आपसे ही जानना चाहते हैं कि दिल्ली कैपिटल्स और पंजाब किंग्स के बीच हुए मुकाबले में आपके हिसाब से मुकाबला कौन जीतने वाला था? पंजाब किंग्स ने अपने नए घर महाराजा यादवेंद्र सिंह स्टेडियम में सत्रहवें सीजन का आगाज जीत के साथ किया। आईपीएल 2024 में टॉस कमाकर पहले बल्लेबाजी करते हुए दिल्ली कैपिटल्स ने स्कोर बोर्ड पर एक रन टांगे थे। जवाब में पंजाब ने आखिरी ओवर में छह विकेट खोकर मैच अपने नाम कर लिया। पंजाब को दो अंग्रेजों ने मिलकर यह मैच जिताया। लियाम लिविंगस्टोन ने विजयी छक्का मारा और 21 गेंदों में 38 रन बनाकर नाबाद लौटे। लिविंगस्टोन के अलावा ऑलराउंडर सैम करन ने सैंतालीस गेंदों में तिरसठ रन बनाते हुए अपने आईपीएल करियर का बेस्ट स्कोर खड़ा किया। दिल्ली के लिए उन्नीसवें ओवर में तेज गेंदबाज खलील अहमद ने उस वक्त उम्मीद की किरण जगाई जब शुरुआती दो गेंदों में लगातार दो विकेट लिए। इसी ओवर की आखिरी बॉल पर डेविड वार्नर ने आसान सा कैच भी छोड़ दिया, वरना शायद नतीजा कुछ और होता। वैसे खलील अहमद काफी महंगे साबित हुए। उन्होंने अपने चार ओवर के कोटे में दस दशमलव सात पांच की इकॉनमी से तैंतालीस रन लुटा दिए। उन्हें दोनों विकेट उनके आखिरी ओवर में ही मिले। इसी बीच अनुभवी तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा का इंजर्ड होकर मैदान से बाहर चले जाना दिल्ली को भारी पड़ा। इसके चलते आखिरी ओवर में नए खिलाड़ी सुमित कुमार को दिया गया, जिन पर लिविंगस्टोन हावी हो गए और वो जरूरी छह रन बचा नहीं पाए। दरअसल मैच में 18 करोड़ की प्राइस वाले खिलाड़ी सैम करन तूफानी बल्लेबाजी कर रहे थे। उनको रोकने के लिए ऋषभ पंत ने सारा प्रयास कर लिया, लेकिन कोई भी गेंदबाज सैम करन को रोक नहीं पा रहा था। तभी खलील अहमद को गेंदबाजी के लिए बुलाया गया। खलील ने अपनी गेंदबाजी से सैम करन को मैदान से बाहर कर दिया। फिर अगली गेंद पर खलील ने ज़बरदस्त गेंदबाजी की और फिर एक और विकेट चटका दिया। तीसरा विकेट खलील को मिलने ही वाला था, तभी दुनिया के सबसे अनुभवी खिलाड़ियों में से एक डेविड वार्नर ने हाथ में आए हुए कैच को छोड़ दिया, जिसकी वजह से जीता हुआ मैच ऋषभ पंत की टीम हार गई। और यही कारण था कि ऋषभ पंत ड्रेसिंग रूम में डेविड वार्नर की क्लास लगाते हुए दिखाई पड़े। दुर्घटना के बाद पहली बार ऋषभ पंत बल्लेबाजी और विकेट कीपिंग के लिए मैदान पर आए थे। इनको देखने के लिए दर्शकों का जमावड़ा लगा हुआ था। आज हर भारतीय क्रिकेट प्रेमी ऋषभ पंत की तूफानी बल्लेबाजी और अच्छी कप्तानी की तारीफ़ कर रहा था। वहीं ऋषभ पंत के मैदान पर आने से जहाँ बीसीसीआई भी खुशी से झूम रहा है, वहीं रोहित शर्मा ने भी राहत की सांस ली है।